कि quartz कुछ से करेंड, वेल्कम बेक टो इस्पीडर एजूकेशन दोस्तो आज मैं जो मैद की मेरी क्लास है इसमें यह मारी मेरी क्लास 64 है ठीक है और यह Dwwire Impty का part 4 है ठीक है दोस्तों तो आज की class में हम compound interest का next part देखेंगे इससे पहले मैंने compound interest के जिसमें principal value निकालना था CISI दिया हो या तो सिर्फ SI दिया हो या CISI का difference दिया हो या कुछ भी दिया हो हम बड़े असानी के साथ solve कर देते हैं two year दिया हो three year दिया हो one year one point five year दिया हो ठीक है वन एर 73 डिया हो किसी में टाइप कर दिया हो अब लोग सारे को टेगल कर चुके हैं ठीक है अभी हम लोग एक और concept देखने आले दोस्तों अभी तक जो कोशान से करते थे इस तरीके स्कूरते थे यह आपकी principal value है यह फर्स्ट यह का interest यह second year का interest और ऐसे करके solve करते थे ठीक है लेकिन आज जो तरीका बताने वाला हूँ उससे भी आप आपके ज्यादातर कोशन 90 90 से ज्यादा परसें 90 परसें से उपर आप इसी से कोशन कर लेंगे लेकिन कुछ कोशन होते हैं जो इससे थोड़े लेंदी हो जाएंगे इसस आपका मनों तो इससे भी कर सकते हैं आपका मनों तो इससे भी कर सकते हैं मैं आपको इर्वाइज करूंगा आप यह वाला मिथर ज्यादा यह वाला मिथर ज्यादा करिएगा ठीक है यह आपका first year हो गया यह second year यह ज्यादा करिएगा देखिए अगर आपको दिया हो एक मिन सब्सक्राइब कुछ भी उसलिए आप बड़े आसानी से पता सकते दोस्तों ठीक है जैसे आपका दिया हो रेट अगर आपके रेट की बात करूं रेट सब्सक्राइब होता कि हाँ मैंने बताया था की कि 100 रुपय पे एक साल का इंट्रेश कितना होगा वही हमारा क्या होता है कर रेट सब्सक्राइब होता ही सब्सक्राइब रेट कराता हमारा अगर मैंने बोला कि रेट हमारा है यहِ का है 10 परसेंट और सेकेर्ट का है दोस्तों motsाने हमारा बेन फस्च्ट यह का एक्स परसेंट सेकेंड़ यह यह परसंट इत्ती चीज़ क्लियर हो गई ओके फर्स्ट येर का हमारा एक्स परसेंट है सेकेंड येर का वाई परसेंट है अगर हमारा टी तो दिखी रहा है ती यहां तो आपका जो फाइनल फाइनल बोल लिज्याँ affected rate बोल लिज्याँ फिर य इफेक्तिव रेट भी बोल सकते हैं effective जो rate होगा आपका उसका फार्ला होता है एक्स प्लस वाई प्लस एक्स वाई डिवाईड वाई 100 ये कितना 머ंट ठीक है इतना percent होता है effective rate जैसे कि ऐसे आपने कोईशन successive increase में भी देखा होगा कि अगर किसी amount को x percent बढ़ा दिया जाता है फिर y percent बढ़ा दिया जाता है तो effective कितना percent बढ़ा दिया गया तो अब इससे में निगाल सकते हैं जैसे 10 percent बढ़ा दिया गया किसी भी आइटम का कोई price था उसको पहले 10 percent increase कर दिया गया फिर 20 percent increase कर दिया गया तो overall कितना increase कर दिया गया overall होगा 10 plus 20 plus 10 into 20 divided by 100 यह आपका हो जाएगा 30 और यह हो जाएगा आपका प्लस यह हो जाएगा two आ जाएगा आपका कितना percent increase कर दिया गया धर 22 पर से एडिके आपका कितना percent increase कर दिया जाएगा थरर्डी 2 पर से आपका दोस्तो increase कर दिया गया overall होगा मैंने 10 परसंग लिए ऐसके तो आपका overall कितना है आप 10 पर सेटरांट मेंowला shout सक्सेस्टियू का फार्मूला बोलते हैं ठीक है यहां पर एक सकते हैं और अगर डिक्रीज कर रहा होता तो माली जी अगर बोला होता है इसको हम लोग क्या बोलते हैं सक्सेस्टियू का फार्मूला ऐसे आप बॉक्स बना कि इसको बंद कर लीजी इसको बोलते हैं सक्सेस्ट सक्सेस्व का क्या बोलते हैं फार्मूला ठीक है उसी का हम लोग compound interest में यूज करते हैं क्योंकि first year में x% increase किया compound interest second year y% increase किया तो उबराल से success वह लगा देंगे x plus y plus xy divided by 100 अगर मैंने बोला होता इसी में कुछ में दे सकता है अगर मैंने बोला कोई amount था उसे पहले x% बढ़ाया गया फिर y% घटा दिया गया तो बताइए effective rate कितना होगा x plus x है फिर minus y फिर यहां पर देखिए यहां पर जाएगा plus 9 होता है यहां पर x into minus y divided by 100 तियो को हो जाएगा x minus y minus xy by 100 यह क्या है percent इत्ता effective rate को है ऐसे एकर देता कि देखिए इत्दी बासम जा गई इसको भी sign note कर लीजे आपलो start बना के इसको भी note कर लीजे अगर आपका होता कि पहले बोला कि minus x percent decrease किया गया फिर minus y percent decrease किया गया तो overall कित्ता decrease किया गया माइनस x minus y प्लस यह माइनस x minus y हो जाएगा माइनस x और माइनस y डिवाइड बाई 100 यह हो जाएगा माइनस x minus y प्लस x y डिवाइड बाई 100 percent बस यह आपका हो जाएगा simply कोई ज़्यादा difficult task नहीं है इसको बोलते है successive decrease और successive increase में मुझे यह बता देना चाहिए था चरी कोई बात नहीं आप समझ जा गया यहाँ पर इसको भी नोट कर लिजे इसको भी नोट कर लिजे फटा पड़ ठीक है चलिए तो इसी इसी जो फार्मुला है इसको successive का फार्मुला बोलते है इसी फार्मु compound interest minus simple interest आपका होता है xy divide by 100% मतब जो यहाँ पे है देखिए हमारा जब P की value ऐसे find करते थे फी की value जब find करते थे तो अगर x% से इसका x आता था इसका y आता था और यह किता था दोस्तो xy divide by 100 वहाँ मैंने value सालू करते थे यहाँ पे समझे ऐसा है तो जो यह आपका है यह व portion है यह वाला portion है यह आपका क्या है को दोस्तो c i minus si यह वाला portion यह वाला portion क्या है c i minus si जैसे मैं question जब कराऊंगा तो आपको ज्यादा अच्छे-ची clear होगा ठीक है दोस्तो इसको बोलेंगे हैं हम लोग c i minus si तो अगर rate दिया हो first year का x% second year का y% total time 2 year दिया हो तो final और effective rate हमारा होगा x plus y plus xy divided by 100 यह और कुछ नहीं है यह successive का formula है अगर किसी item में x% बढ़ाया गया फिर y% बढ़ाया गया कितना effective rate होगा पहले minus x% discount दिया गया फिर y% increase कर दिया गया तो कितना होगा अब बस sign change करते हैं यह सारा formula का बनता जाएगा ठीक है चलिए एक एक आग दो example किया जाए इस पर चलिए करते हैं दोस्तों ठीक है चलिए फटापट करते हैं आप लोग लोग वीडियो को stop करके आप नोट कर सकते हैं इसको time देने के लिए जरूरत नहीं है कि मैं आपको रुकू य आपको नोट कर लिए चलिए देख कोशन है कि अगर आपका principal value अगर आपकी principal value दी हुई है किता दिया हुआ है भाई 4000 दिया हुआ है principal value 4000 दिया हुआ है first year का जो interest है ओ दिया हुआ है 1% second year का 2% ठीक है find the compound interest simply कोई अगर राकेट साइंस नहीं देखें इसको आप जो पहले method कैसे करते थे मैंने पहले method को माल लिया आपका देखें अभी इस method को दिया था उस method से क्या होगा आपका compound interest compound interest is called to होगा x plus y plus xy divided by 100 ठीक ह x की value 1 plus 2 plus 1 into 2 divided by 100 आपका आजाएगा 3.02% अब कल्मुलेशन आप खुछ से कर सकते हैं मैंने जल्दिस कर दिया कितना आगया 3.02% आपका आगया effective rate total 4000 पे कितना rate लगा interest 3.02 तो भाई CI कितना हो जाएगा CI आपका जो हो जाएगा principal की value into effective rate कितना था 3.02 divided by 100 2.0 से 2.0 कट गया कितना जाएगा 2.0 से 2.0 कट गया और compound interest आपका जाएगा चारदूना आठ चार सुनने सुनना चारत्याइं बारा एक सो बीस रुपए आठ पैसे एक सो बीस 120.8 रुपीज आपका क्या जाएगा दोस्तों एंसर आजाएगा बस आपने क्या किया आपको पता था compound आपको आपको ऐसे भी कर सकते हैं इसमें वह कुई बुराई नहीं है कित्ता था दोस्तों यह फोर्थ आउजर्ट था ठीक है थोड़ा यहां से जल्दी हो गया ऐसे भी जल्दी हो जाए कोई खास मुझे तो डिफेरेंस परसन लिए लगता है मुझे जब भी कंपाउंड इडिक करना होता है तो मैं हमेशा इस मेथड को फॉलो करता हूं फार्मुला होते हैं यह मैंने आपको बता दिया लेकिन म हैं पॉला मैंने यह आपका फ्रस्ट्य इस थीर और हो गया इस एक परसेंट यहां फ्रेक्शन वावल्यू सकते नहीं इज़ता है बने सकते आपके मझे एक बेटम évं सत्झा ऑच्छ ऑरजार का 111 कितना होगा यह आपक्का 1440ं कहले गाईर यह और पि 40ihat 2 cafe shows 80 ठीके दोस्तों इतनी पास समझ आ गई उक्ए आप देखिए अब यहां पिआ या कि कितना है यह वाही कितना है ओममारा 1-3 इंट्रेस निकल गई है 2 यह लिगी मारा इसक्रेंट का आप इसका भी interest लगएगा तो यह होगा आपका 2% 2% इंटेस्ट कितना हो जाएगा गाई देखे 40 अगर आपका 100% है ये और 10% और एक डिसमल ओर लगाएंगे तो क्या हो जाएगा ये एक परसेट तो एक परसेट आपका 0.4 है तो 2 परसेट कितना होगा 0.8 0.8 होगा अब टोटल आपसे क्या पूछा है इसको मैं अलग कर देता हूं यह आपका इधर से है अगर मैं टोटल सी आई पूछू कितना है compound interest तो आप बड़ी ही अराम से बता लेंगे भाई दोस्तों यह है आपका क्या टोटल किता हुआ 80 फ्लस 40 120 120 फाइंड 8 रुपीस देखिए इससे करने का बहुत ज़्यादा यह होता है इस वाले मिथड से परसनली मैं इस वाले मिथड को प्रिफर नहीं करता हूं लेकिन मेरा काम था बताना इसलिए मैं बता दिया आप इससे भी कर सकते हैं दोस्तों कोई जादा दिक्क्रत की बाद नहीं है तेकि इससे फायदा यह होता है कि इस वालग अलग सिंपल इंट्रेस मिं निकल जाता है अलग से compound इसको करता हूं इसको करता हूं क्योंकि मुझे यह ज्यादा पसंद है ठीक है चलिए अच्छा एक दो कोशन और करते हैं फिर देखते हैं कि आपका एंसर सही आता कि नहीं आता है इससे भी कोशन दोस्तों जल्दी हो जाता है एजी बाद नहीं है देखिए जैसे कि एकर मैंन लुए अंको फाइंड करनी आ एंड क्या दोस्तों फ्रींस्पल रूह आपको क Southwest करनी है कंपांड इंट्रेस से कंपाउंट एंट्रेस से 6 परसेंट और से सेकेंड एर में 7 परसेंट टाइम इस टू इयर और से दिया रखा है है c i minus s i is equal to 21 ठीक है find the value of the principle value देखिए दोस्तों अब यहां से दोस्तों आप चाहिए इस वाले मेथड़ से भी कर सकते हैं मैंने बुछा था कुछ कुछ कोईशन में आपकोएक पर्सेंट इस विर से विव और से लेकिन आप लेर इस वाले मेथड़ों कर सकते हैं यह वाला मेथड कुछ कुछ कोईशन में जाद़ा effective काम हो जाता है लेकिन maximum ambition में आपको यही काम आने वाला है ठीक है जैसे इस वाले कोशन को अगर मैं ऐसे करना चाहूं कि यहां पर मैंने माल लिया 100 यहां पर कुछ ऐसे मालने सकते सिक्स प संट की वैलू डिवाइट मी तो कहते है लंब पड़ जाएगा अगर डिवाइंत करेंगे तो यह हमारा कित हो जाएगा एक्ट हो यह ऊते हैं ठीकी वाइट और यह हो जाएगा 7 x 100, तो आको नीचे का 100 x 50 करना पड़ेगा 5000 कर लेंगे, उससे भी हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं, उससे भी हो जाएगा, या तो आप 100 यह भान के कर सकते हैं, प्रेंसेले लेगा कुछ भी भान सकते हैं, 100 माल लिया में ने, तो 6%, 7% निकाला है, क्या बताया था आपको formula ci minus si का formula क्या बताया था दोस्तों अगर मैं बात करूं ci minus si का formula क्या बताया था xy divided by 100% यही बताया था अब x हमारा क्या है दोस्तों इसमें 6 है y हमारा 7 है divided by 100 और यह आजाएगा आपका 0.42 percent effective percent कितना आ अगह दोस्तों 0.42 percent आपका आगए के effective percentage आ ठीक है अब आपको क्या निकालाद है दोस्तों कि CIE-SI दिया हुआ है कितना दिया हुआ है दूस्तों CIE-SI आपको दिया हुआ है 21 है तो भाई 0.4 2% मेंस 0.4 2% कितना होता है दूस्तों CIE-SI दिया हुआ तो प्रिंस्पल वैलू का 0.42% कितना होगा प्रिंस्पल वैलू का 0.42% मेंस होगा प्रिंस्पल इंटू 0.42 डिवाइड वाई 100 यह मैंने क्या ने कहला है CIE-SI यह मैंने निकाला CIE-SI CIE-SI आलेडी दे रखा है कितना दे रखा है 21 तो यहां से प्रिंस्पल वैलू आपका प्रिंस्पल वैलू आजाएगा आपका 10,000 डिवाइड वाई 2 है डिवाइड वाई कितना है 2 है आपका जाएगा 5,000 रूपीज इतनी चीज़ क्लियर आ गई एंसर क्या आ गया प्रिंस्पल के वैलू कि आ गई यह 5,000 रूपीज आपका प्रिंस्पल वैलू आ गया दोस्तों कैसे आ गया एक बार फिर से एक्स्प्रेंट कर जिता हूं देखिए हमारा रेट किता दिया हुआ था 6 परसेंट फरस्ट यह का रेट 6 परसेंट सेकेंड यह का 7 परसेंट टाइम इस टू यह सी आई माइनस ए टीक्स रूपें ठीक है तो ऑखीर अ-स एसाइड़ से का इफेक्टिव रेट में निकाल सकते हम हम परट्टिक्लार माइनस सब्सक्राइंच परफिर निकालेंगे सिर्फ सिसाइज का कई-स एसाई का निकाला है c i minus si का particulary मैंने effective rate निकाल लिया 2 year का तो c i minus si का effective rate क्या होता है x y divided by 100 और आपका आगया 0.42% ठीक है तो principal value का 0.42% जो आपका c i minus si आएगा वो यहाँ पर दिये रखा है 21 तो मैंने simple formula put कर दिया p into 0.42% is equal to 21 rupees ठीक है आप calculate कर लिया फी is equal to बाकी calculation है ठीक है फी into 0.42 divided by 100 अब calculate करके मैंने निकाल लिया p की value कित्या है गई 5000 rupees यह हो गया आपका answer दोस्तों ठीक है जैसे कि एक और question आपको बोलूं कि जैसे मैंने बोला दोस्तों ज्यांच देखिएगा question को कोई-कोई question में आपको यह वाला होगा लेकिन मैं आपसे बोलूंगा देखिए अगर rate हमारा three year का दिया हो मैंने बोला कि third year first year आपका 1% second year आपका 2% second year आपका 2% third year आपका three percent ठीक है find the principle value किती दी हुई है principle value दी हुई है आपकी five thousand five thousand तो आपको क्या find करना है compound interest found करना किता होगा टीज क्वाल्टू आलेडी one two three year दिया हुआ है आपका टीज क्वाल्टू किता दिया है three year बस देखिए अब आप तीन year हो गया तीन year का मैंने फार्मुला बता है नहीं मैंने तो two year के फार्मुला बताया था तो कोई दिक्कत नहीं मैंने बोला कि आप इस वाले method से follow करिएगा P year में डिवाइड करके उससे भी आपके सारे question solve हो जाएंगे ठीक है चले करके यह और देखते तीन तरीके हैं जिसमें जो ज्यादा easy होगा उसको मानेंगे ज्यादा easy क्या होता है जो fraction की नीची वालो होता है उसको मानते हैं ठीक है लेकिन कभी कभी इसको मान लेंगे तो इससे वेसां जैसे एक principle value यह मारे principle value अब यहां पर किते year है तीन year है फटापड करकुलेर कर ले तो यह आपका first year यह second year यह हो गया आपका third year पहले साल किता है वही एक परसेंट दूसरे साल है आपका 2 परसेंट तीसरे साल है आपका तीन परसेंट अच्छा हम ऐसे की क्यों नहीं कर रहे हैं हम ऐसे भी कर सकते थे दोस्तों हंड्रेड का मोटिप्लाई इधार आता 50 इधार आता 100 मतब हंड्रेड इंटू 50 इंटू 100 बहुत बड़ा नमबर आता इसलिए मैंने इसको प्रिफर नहीं किया ठीक है दोस्तों इस अगर और अग्ला डिस्मल हो जाएक हमारा मत्ता 50 या गया गया एक परसंट कितना हो गया और 3% कितना होगा, 150, हो जाएगा, चलिए, अब देखिए, जो 2nd year है आपका, 2nd year में, 1st year के interest पे interest लगेगा, कितना परसेंट, 2%, क्योंकि 2nd year के interest कितना है, 2%, तो 2nd year के इस पे 2% लगेगा, तो इसका हो जाएगा, यह 100%, यह 10%, और 0.5 हो जाएगा, आपका 1%, तो 2% कितना होगा 1 रूपीस, देखिए, ऐसे कर लेंगे, यह होगया, आपका 10%, और यह होगया, आपका 1%, ठीक है, यह कितना होगया, 1%, तो 1%, 0.5 है, 2% हो जाएगा, 5 into 2, 1, 1 आ जाएगा, 3rd year में, आपके जिदने भी interest है, 1, 2, 3, 3 तीनों पे interest लगेगा, सबसे पहले इस पे लगाते हैं परसेंट, 3rd year में, इस पे लगेगा 3%, तो 100 परसेंट, तो 3 होता है, इस पे भी लगेगा 3%, तो यह कितना होगया, दोस्तों, 1% है, एक हैं आपका 100%, एक decimal यहां लगाएंगे, तो हो जाएगा 10%, एक 0 हो लगाए लगा देंगे, तो कितना जाएगा, 1%, तो 1% हो गया यह, तो 3 परसेंट कितना होगा आपका 0.03 एक परसेंट अगर इतना है तो 3 परसेंट कितना हो गया 0.03 अब टोटल देख लेते हैं वहाई कितना हो गया हमारा compound interest यह decimal का calculation आपको आता होगा यह उम्मीद करके चल ले हैं तमारा जो compound interest आ जाएगा c i की value जो आजाएगी दोस्तो c i की value कितना जाएगी 50 प्लस 100 150 प्लस 150 कितना हो गया 300 प्लस इस वाले नीचे वाले को जोड़ लेना है नीचे वाले कौन-कौन सा है एक तो आपका यह 1 1.53 एंड यह 3 प्लस 4 कितना हो गया 4 फटा पर जोड़ लेते हैं और 1.5 प्लस 0.03 हो गया आपका 0.153 तो यह जाबका हो जाएगा 304 305 305.53 रूपीस समझ जा गया दोस्तों इसमें मैंने जनरली क्या किया है इसको मैंने वही आपका principal value मान लिया है जो अलेड़ी था principal value वही मान लिया है और देखें ऐसे कम मानते हैं जनरली वही मान के first year second year third year का 1% 2% 3% इचली लिय compound interest की rate बहुत छोड़ा छोटा हो तो आप ऐसे कर सकते हैं नहीं तो अगर ऐसे दिया हो कि 14 सही 2 by 7% है तो इसकी value आपको पता है एक बटा साथ है तब तो यह करने में ज़्यादा फायदा है कभी-कभी ऐसे भी कर लेंगी ठीक है यहाँ पर 1%, 2%, 3% ऐसे भी निकाल लेंगी ठीक है दोस्तों तो अभी के लिए इसमें इस टाइप का कोशन खतम हो गया है ठीक है अब हम अगले जो हमारे क्लास होगा उसमें हम एक अलग टाइप के कोशन को सॉल्व करेंगे अभी compound interest में 2-3 टाइप के कोशन बचे हुए दो टाइप का इतिन बचे है ठीक है उस टाइ से एक कोशन करा दे रहा हूं और यह sufficient है आप खुछ से खुछ से अलग-अलग variant के कोशन कोशन कर सकते हैं दोस्तों मैं यहां पर पूरा एक-एक variant के बहुत सारे कोशन कर रहा हूं उत्ता टाइम ही नहीं है ठीक है और आप खुछ से भी प्रेक्टिस करें क्योंकि हर करके वह आप खुछ से भी कर सकते हैं ठीक है दोस्तों तो मिलते हैं नेक्ट क्लास के लिए और यह वीडियो में अभी आज अपलोड कर दूँगा और तुरंधे दूसरा वीडियो भी बना के अपलोड कर दूँगा ठीक है तो पड़ा पड़ जली जली करते हैं इसके कर दूसके बादा कि अए भीड़ है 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 तुर में场 कॉस्भ सेने हैं आप खुछफे झाल चॉणखे पर के ब लितसे हैं भीड इवलते हैं आप कर दो कर दो कर दो कर दोब है और दर दूष़ हैं ग्लोड़ कर कर स Pas More